डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने कहा है, इस वीडियो सीरीज़ में आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने संविधान के विषय में संविधान सभा में क्या कहा था। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने कहा है, मेरी राय में संविधान भले कितना भी बुरा हो, उसे लागू करने की जिम्मेदारी जिन पर है, वे अगर ईमानदार हों तो वे अच्छे ही साबित होंगे। इसी प्रकार संविधान भले कितना भी बुरा क्यों ना हो, उसे लागू करने की जिम्मेदारी जिन पर है, वे अगर ईमानदार हों तो वह अच्छा ही साबित होगा। संविधान पर अमल करना पूरी तरह से संविधान पर ही निर्भर नहीं करता। संविधान केवल राज्य के कुछ हिस्सों को, जैसे कि कानून मंडल, कार्यकारी मंडल और न्यायपालिका बनाता है। इन विभागों का कार्य हमेशा लोगों पर तथा अपनी आकांक्षाएं तथा साधनों के रूप में लोगों द्वारा निर्माण की गई राजनीतिक पार्टियों पर निर्भर रहने वाला है। भारत के लोग और उनकी राजनीतिक पार्टियां कब किस प्रकार पेश आएंगी, यह कोई कैसे बताए? अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के संवैधानिक मार्ग को अपनाएंगे या फिर क्रांतिकारी मार्ग को अपनाएंगे? अगर वे क्रांतिकारी मार्ग को अपनाएंगे तो भले संविधान कितना भी अच्छा क्यों न हो, वे असफल ही रहेंगे। यह बताने के लिए किसी विधिवेत्ता की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए भारतीय लोग और उनके राजनीतिक दल कैसे पेश आएंगे, यह जाने बगैर संविधान के बारे में कोई भी निर्णय लेना निरर्थक होगा। यह बात डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने संविधान सभा में दिनांक 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में कही थी। डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने कहा है, इस वीडियो सीरीज़ में अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।